हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे section 498A chapter 20A। Chapter 20A है जो हमारा IPC का, ये बेसिकली सिंगल सेक्शन से डील करता है जो कि है क्रुएलिटी। क्रुएलिटी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ये हमारा इंटरलिंक होता है 304B, 113A, 13B और CRPC के भी कुछ सेक्शंस हैं। तो उनको समझने के लिए सबसे पहले हम क्रुएलिटी को आज समझ लेते हैं। क्रुएलिटी के बाद मेरी अगली वीडियो जो होंगी वो 304 पर भी, 304B पर भी आएगी, 113B पर भी आएगी, तो जुड़े रहिएगा चैनल के साथ। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरे चैनल की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। तो चलिए सेक्शन 498A एक बार इसकी बेरेट को रीडिंग लेते हैं। हस्बैंड और relative of husband of a women subjecting her to cruelty. हम बार बार देख रहे हैं ये वर्ड यूज होता है क्रुएलिटी। सबसे पहले इस वर्ड को समझ लें। देखिए जो क्रुएलिटी है वो कहीं पर डिफाइंड नहीं है, लेकिन उसके ऊपर मेरे पास एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है जिसमें कि हमारे पास ये क्लियरली बताया कि जो क्रुएलिटी है वो क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं क्रुएलिटी उसमें बोलते क्या है। क्रुएलिटी का मतलब ये होता है कि अगर कोई पर्सन दूसरे पर्सन पर कोई ऐसी एक्ट करे जो कि एक इलीगल एक्ट हो और जिससे कि दूसरे पर्सन को हार्म हो। हार्म कैसे होगा? या तो बॉडीली या मेंटली। और ये डिपेंड करता है कि क्रुएलिटी किसी पर्सन पर कितनी की गई है और कैसे की गई है। किसी पर्सन को एक चांटा लगाना भी एक क्रुएलिटी बहुत बड़ी हो जाती है, और किसी को एक तलवार मारना या डंडे मारना, ये देखना पड़ेगा कि वो एक्ट क्या है और उस सामने वाले पर्सन की जिस पर क्रुएलिटी की गई है जो कि एक वुमेन है, उसकी मेंटेलिटी क्या है, वो उसे कितना इफेक्ट हुई। तो ये क्रुएलिटी के अंदर देखना पड़ेगा। और जो ये क्रुएलिटी वर्ड है ये हमारा IPC का कभी पार्ट नहीं था, क्योंकि देखिए बेसिकली आपको इसकी एक हिस्ट्री पता होनी चाहिए क्रुएलिटी की। क्रुएलिटी क्यों होने लगी? क्योंकि डाउरी इतनी ज़्यादा फोर्स में आ गई थी कि इसे ऐड करना इतना ज़्यादा ज़रूरी हो गया कि लोग लड़की पैदा करने से डरने लगे, कि डाउरी की डिमांड इतनी ज़्यादा होने लगी। उसी के कॉन्टेक्स्ट में है ये सेक्शन, ये बात ध्यान रखिएगा आप, ये कोई अलग से एक सेक्शन नहीं रीड किया जाता 498A, ये रेड विद किया जाता है हमेशा, जो कि है 113B 304B के साथ, क्योंकि डाउरी डेथ के अंदर ही ये लिंक्ड है, डाउरी डेथ से ही रिलेटेड है, उसी में ही क्रुएलिटी का पार्ट है। ये एक क्रुएलिटी होती है, डाउरी मांगते हैं तभी लड़कियां सुसाइड करती हैं या उन्हें जला देते हैं। बहुत ही ज़्यादा हीनियस क्राइम है ये, नॉन कंपाउंडेबल है, सेशन ट्राइबल है और इसके अंदर कोई भी रिलैक्सेशन नहीं है।
मैं आपको वर्ड समझा रहा था क्रुएलिटी। देखिए, क्रुएलिटी के लिए जो केस है वो है Mohammad Hussain versus state of Andhra Pradesh का, 2002 सुप्रीम कोर्ट का है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही क्लियरली यही मेंशन किया था कि जो क्रुएलिटी है वो पर्सन टू पर्सन मैटर करती है और वो डिफ्रेंशिएट करती है कि वो क्या देख के उसके ऊपर क्रुएलिटी की गई है और वो क्रुएलिटी किस तरीके से की गई है। तो उन्होंने कुछ स्टैंडर्ड बताए थे, बेसिकली कुछ छोटे से पॉइंट है, वो अगर आप नोट कर ले तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। कि सुप्रीम कोर्ट ये बोलती है कि क्रुएलिटी डिटरमाइन करने से पहले तो कुछ पॉइंट देख ली जाए। वो क्या है कि सोशल स्टैंडिंग कैसी है उसकी, बैकग्राउंड कैसा है, इकोनॉमिक सिचुएशन कैसी है, सेंसिटिविटी कैसी है उस इंडिविजुअल की, और एनवायरनमेंट कैसा है जहां वो रहते हैं, और एजुकेशन क्या है। ये बहुत सारी बातें हैं जो कि एक कोर्ट को देखनी चाहिए केस डिटरमाइन करने से पहले। अगर ये पॉइंट्स को थोड़ा सा नोट करेंगे हम तो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है और जुडिशरी के अंदर, इंटरव्यू के अंदर ये बहुत ही क्रूशियल पॉइंट हो जाते हैं। तो देखिए, इसके बाद क्रुएलिटी के बाद अगला वर्ड हमारे पास आता है हस्बैंड। हस्बैंड से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, वो क्या है कि क्या जो हस्बैंड है वो लीगली एंड इलीगली वेडेड। देखिए, मैंने वर्ड यूज़ किया इलीगली एंड लीगली। हस्बैंड जो है अगर फर्स्ट वाइफ के साथ है तो वो लीगल है, सेकंड वाइफ के साथ है तो वो क्या हुआ, इलीगल हो गया। और मान लीजिए उस हस्बैंड ने सेकंड वाइफ के साथ कोई क्रुएलिटी करी तो क्या वो इसके अंदर 498A के अंदर आएगा क्या? इसके ऊपर भी एक केस हुआ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसमें क्या हुआ कि एक हस्बैंड ने सेकंड वाइफ के ऊपर क्रुएलिटी करना स्टार्ट किया। वो अपना प्रॉपरली वेडेड थे, अपना रहते थे साथ में, प्रॉपर सारे रिचुअल्स उन्होंने पूरे किए थे हस्बैंड ने, लेकिन धोखा देकर, चीटिंग के साथ। तो सेकंड वाइफ पर जब वो क्रुएलिटी करता था तो उसके ऊपर केस हुआ। तो केस में क्या हुआ, हाई कोर्ट तक ये बात गई थी, तो हाई कोर्ट तक ने ये बोल दिया कि ये वेडिंग लीगल नहीं है और ये 498A के अंदर नहीं आती। लेकिन जब ये बात सुप्रीम कोर्ट में गई तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर बहुत ही क्लियरली एक वर्डिंग दी कि हमें इसका लेजिस्लेचर देखना चाहिए 498A का। इसका बेसिकली रीज़न क्या था बनाने का, इसका रीज़न यही था कि जो मैरिड वाइफ है उसके साथ अगर कोई क्रुएलिटी होती है तो वो हम इसके अंदर कवर करेंगे। तो वहाँ पर उस केस के अंदर जो हस्बैंड है उसको कन्विक्ट किया गया था, क्योंकि उसने धोखा देकर सबसे पहले तो उस लड़की के साथ शादी की और वहाँ पर उसके ऊपर क्रुएलिटी भी की थी। तो उसके बाद हमारे पास इसमें अगला वर्ड लिखा हुआ है रिलेटिव। देखिए, रिलेटिव वर्ड समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिलेटिव जो वर्ड है ये हमारी तीन चीज़ों से बात करता है, relative by blood, relative by adoption and relative by marriage. जो ये दो वर्ड हैं पहले मैंने बताया आपको, कौन कौन से, by blood and by adoption. ये दो वर्ड तो सुनने से समझ आते हैं कि बाय ब्लड कौन होंगे, मदर फादर ब्रदर सिस्टर, ये ब्लड हुए।
मामा, चाचा, ताया, ये ब्लड रिलेशन हुए। और अडॉप्शन से कौन हुए? जो अडॉप्ट कर लिया, वो भी समझ आता है। लेकिन जो मैरिज है, ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट वर्ड आया कि मैरिज से मतलब क्या हुआ, कि मैरिज से क्या डिटेल आती है यहाँ पर। यहाँ से डिटेल आती है कि लड़की जो वुमेन है, मैरिड वुमेन है, उसकी फैमिली। देखिए यहाँ कंफ्यूजन हो रही है आपको, कंफ्यूजन हो रही होगी आपको। कंफ्यूजन क्या हो रही होगी कि जो लड़की की फैमिली है वो कैसे क्रुएलिटी कर सकती है। उसके ऊपर एक केस हुआ, वो क्या था कि एक हस्बैंड एंड वाइफ की मैरिज हुई, एक लड़का लड़की की मैरिज हुई, और जो लड़की थी उसकी मदर काफ़ी यंग थी, क्योंकि जो पुराने ज़माने का केस है ये, पहले जल्दी शादी हो जाया करती थी, लड़की की भी 18 साल की उम्र में ही शादी कर दी थी। तो उस जो हस्बैंड था उस लड़की का, उसका उसकी अपनी वाइफ की मदर के साथ अफेयर हो गया। तो उसके बाद क्या हुआ कि जो लड़की की मदर थी उसने अपनी लड़की पर क्रुएलिटी करना स्टार्ट कर दिया। तो फिर इस बात के ऊपर केस हुआ। तो यहाँ पर कोर्ट ने यही हेल्ड किया कि जो वुमेन है उसने अपनी वाइफ, अपनी बेटी पर जो क्रुएलिटी की है, रियल डॉटर पर, तो वो 498A के अंदर आता है, क्योंकि उसका रिलेशन इलीगली चल रहा था अपनी बेटी के हस्बैंड के साथ। तो ये यही था गाइस इन दोनों वर्ड्स का मतलब। अब एक बार बेयर एक्ट की रीडिंग लेते हैं। बेयर एक्ट बोलता है, whoever being the husband or the relative of the husband of a woman subject such woman to cruelty shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 3 years and shall also be liable to the fine. यहाँ पर यही बात करी कि जो क्रुएलिटी है, अगर हस्बैंड या उसके रिलेटिव उसके ऊपर कोई क्रुएलिटी करते हैं तो वो 498A के अंदर पनिशेबल होगा। ये तो गाइज आपको आ गया समझ। अब हम बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। Explanation A, for the purpose of this section cruelty means, क्या बताती है एक्सप्लेनेशन कि क्रुएलिटी का क्या मतलब है। सबसे पहली एक्सप्लेनेशन ए, वो बोलती है एनी विलफुल कंडक्ट। इस वर्ड को अंडरलाइन कर ले, विलफुल कंडक्ट, क्योंकि ये इसकी हेडिंग है, क्योंकि विलफुल कंडक्ट जो है ये इस सेक्शन का एक जीनस है। जीनस का मतलब क्या कि यही एक क्रक्स है, यही एक इसकी हेडिंग है और यही एक इसका एंटायर टॉपिक है। विलफुल कंडक्ट, विलफुल कंडक्ट क्या? क्रुएलिटी। किस चीज़ के लिए? डाउरी के लिए, और किसी चीज़ के लिए ही नहीं हो रही क्रुएलिटी वो, क्योंकि ये इंटरलिंक किसके साथ हुआ? 304B, 113AB के साथ, और CRPC की भी सेक्शंस है। तो ये क्या बोलता है, any wilful conduct which is of such a nature as is likely to drive the woman to commit suicide or to cause grave injury or danger to life, limb or health, whether mentally or physically of a woman. ये यही बात बोलते हैं कि आपने क्रुएलिटी ऐसी करी, इस वे में करी कि उस वुमेन के साथ इतना ज़्यादा हरासमेंट हो गई कि क्या हुआ, उस वुमेन ने या तो सुसाइड कर लिया या फिर ग्रीवियस इंजरी होगी, या फिर लाइफ के साथ डेंजर हो गया, या फिर उसके किसी लिम्ब के साथ, उसके किसी बॉडी के पार्ट के साथ डेंजर, कैसे हाथ जला दिया, पैर जला दिया, फेस पर कुछ लगा दिया, कट लगा दिए, बहुत कुछ होता है, चाटा मार देना। और हेल्थ के साथ इशू, हेल्थ के साथ क्या कि उसे खाना ना देना, उसे तड़पा के रखना, उसके कपड़े साफ ना होने देना, उसे मैले कपड़े डाल के रखने देना, बहुत कुछ होता है। और वेदर मेंटली और physically of a women, mentally कैसे उसे इतना ज़्यादा टॉर्चर करते हैं, उसे इतनी ज़्यादा टॉन्टिंग करते हैं कि तुम्हारी फैमिली दहेज नहीं देती, तुम कितने गरीब लोग हो, तुम यहाँ पर कुछ लेकर नहीं आए, तुम हमारे टुकड़ों पर पल रही हो, बहुत सारी बातें होती हैं गाइस। फ्रेंड्स, इन्हीं बातों को लेकर क्रुएलिटी हो जाती है, छोटी छोटी बातें होती हैं और बहुत ही ये बड़ी बन जाती है वास्ट एंगल पे। तो ये था हमारा एक्सप्लेनेशन ए। अब हमारी बात आती है एक्सप्लेनेशन बी की। देखिए जो एक्सप्लेनेशन बी है ये बेसिकली डील करता है हमारी प्रॉपर्टी से, वैल्यूएबल प्रॉपर्टी। देखिए यहाँ पर वैल्यूएबल प्रॉपर्टी का क्या मतलब है, इस टर्म से ये मतलब हुआ कि अगर हस्बैंड या उसकी फैमिली या उसके रिलेटिव वुमेन के ऊपर क्रुएलिटी करते हैं कि वो किसी प्रॉपर्टी को मंगवाने के लिए या उसे कोई प्रॉपर्टी की डिमांड करते हैं वुमेन से या उसकी फैमिली से, तो वो भी क्रुएलिटी के अंदर आएगा। देखिए प्रॉपर्टी किसी भी वे में हो सकती है। प्रॉपर्टी लड़की की सैलरी हो सकती है, लड़की के नाम पे कोई प्रॉपर्टी हो सकती है जिसे वो चाहते हैं कि वो हमें दे दे, तो वो एक क्रुएलिटी का पार्ट है। या फिर लड़की की फैमिली से वो डिमांड करते हैं कि आप हमें कुछ वो डॉवरी दो, तो वही एक हमारा यहाँ पर 498A का पार्ट, ये एक्सप्लेनेशन 2 बनती है। तो फ्रेंड्स यहाँ से तो हमारी हुई बेयर एक्ट की रीडिंग कंप्लीट, लेकिन इसके बाद भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं इससे, वो मैं कुछ अब आपसे करूँगा। वो क्या है, वो ये है कि जो ये इसकी वैलिडिटी है, ये आया कि ये तो सिर्फ वुमेन केस कर सकती है। आजकल तो केसेस ऐसे हो रहे हैं वुमेन हस्बैंड पर क्रुएलिटी करती है, तो क्या वो इसके अंदर आ जाएगा? वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज किया गया कि ये तो बायस्ड है। तो इसके ऊपर एक केस हुआ था, वो क्या था, Sushil Kumar Sharma versus Union of India का। Sushil Kumar Sharma versus Union of India का। इसमें बेसिकली क्या हेल्ड हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो है सबसे पहले तो आर्टिकल 15 क्लॉज 3 से कवर होता है, और कि ये जो लेजिस्लेचर है वो एक वॉच डॉग है, ब्लड डॉग नहीं है। क्या मतलब हुआ कि वो एक लोगों को देखते हैं, खूनी दरिंदे नहीं है वो, कि वो लोगों को देख कर चलते हैं, सोसाइटी को देख के वो चलते हैं। जो सोसाइटी की डिमांड है उसी को देखते हुए लॉ बनाए जाते हैं, और वुमेन की उस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी, इसीलिए वो एक लॉ बनाया गया। तो यहाँ से एक और बात, लिमिटेशन की बात आती है।
लिमिटेशन की बात फ्रेंड्स ये है कि इसकी लिमिटेशन क्या होगी, कब से इसकी लिमिटेशन स्टार्ट होगी। लिमिटेशन इसकी स्टार्ट करने के लिए कोर्ट को ये देखना होगा कि जो क्रुएलिटी है वो कब हुई है। इसके ऊपर एक केस है, वो लिखें आप, अरुण व्यास वर्सेस अनीता व्यास का। इस केस के अंदर बेसिकली फ्रेंड्स यही हेल्ड हुआ कि जो क्रुएलिटी थी वो एक कंटिन्यूइंग ऑफेंस थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पर यही हेल्ड किया था, 1999 का केस है ये। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसी के अंदर यही हेल्ड किया कि जो क्रुएलिटी का एक पार्ट है वो बहुत ही एक कंटिन्यूइंग ऑफेंस है। ऐसा नहीं कि क्रुएलिटी आज हो गई तो ख़त्म हो गई, क्रुएलिटी कंटिन्यूइंग चलती है, आज हुई एक महीने बाद भी हो सकती है, एक साल बाद भी हो सकती है, डेली भी हो सकती है। तो जब वो लेटेस्ट क्रुएलिटी होगी वहाँ से उसके न्यू लिमिटेशन पीरियड स्टार्ट हो जाता है। तो इसी सुप्रीम कोर्ट के केस में अरुण व्यास के में 1999 का केस है, इसमें यही हेल्ड किया कि जो लिमिटेशन है वो कोई बाउंड नहीं है कि जब फर्स्ट क्रुएलिटी हुई थी वहाँ से होगी, क्रुएलिटी जो कंटिन्यूइंग ऑफेंस है वहाँ से उसकी स्टार्ट होगी। और एक बात कि मान लीजिए किसी लड़की पर इतनी ज़्यादा क्रुएलिटी होगी कि वो मेंटली हरास है, वो मेंटली डिस्टर्ब्ड है, तो वहाँ पर यह देखना पड़ेगा कि वो मेंटली डिस्टर्ब्ड अभी तक है तो अभी भी उसकी वो लिमिटेशन पीरियड है, क्योंकि उस पर वो क्रुएलिटी कंटिन्यूइंग है, क्रुएलिटी तो हो रही है, वो डिस्टर्ब्ड है, तो वो इस पार्ट के अंदर आ जाएगा। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके अंदर क्या आता है वो ये है कि इसकी कंप्लेंट कौन करेगा। इसके ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप वो नोट कर लें, ज़रूर नोट करें उस बात को कि जो कंप्लेंट है वो हर कोई नहीं कर सकता। वो कौन कर सकता है? सिर्फ या तो वही वुमेन जिसके साथ हुई है, उसके फादर, उस लड़की का मदर, उसके ब्रदर सिस्टर्स, वही कुछ हैं लिमिटेड जो कि उसकी कंप्लेंट कर सकते हैं। तो I hope कि आपको यहाँ से ये टॉपिक जो है 498A का कंप्लीटली समझ आ गया होगा। समझ आ गया है फ्रेंड्स तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको इस वीडियो में सबसे अच्छा क्या लगा, और अगर कोई क्वेरी हो वो भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले मिले। Thank you so much, bye bye, take care.